मुर्गियाँ पालतू परिंदे हैं। मुर्गा सुबह सवेरे बांग देकर हमें जगाता है और मुर्गियों से हमें अंडे मिलते हैं। बगला, सारस और हंस एक ही तरह के परिंदे हैं। बगले की टांगें, चोंच और गर्दन लंबी होती है और दुम छोटी। बगले नदी के किनारे रहते हैं। ये बड़े सीधे साधे नज़र आते हैं, लेकिन बगलों को जैसे ही मछलियाँ पानी में तैरती हुई नज़र आती है, वो उन्हें फ़ौरन हड़प कर जाती है। सारस सारस सफ़ेद होता है। इसके ऊपरी हिस्से पर कुछ लाल पर होते हैं और सारस उड़ने से पहले हवाई जहाज़ की तरह ज़मीन पर दौड़ता है। आपने देखा होगा कि जब हवाई जहाज़ आसमान में उड़ान भरता है तो वो उड़ान भरने से पहले ज़मीन पर थोड़ी देर चलता है और उसके बाद धीरे धीरे आसमान की तरफ उड़ान भरता है। तो ये परिंदा भी वैसा ही है, ये भी आसमान में उड़ान भरने से पहले ज़मीन पर दौड़ता है और उसके बाद उड़ता है। हंस हंस भी एक सफ़ेद और बहुत खूबसूरत परिंदा है जो हमेशा तालाब के अंदर तैरता रहता है। कौवा और कोयल दोनों काले होते हैं, दोनों एक ही जैसे नज़र आते हैं, मगर कौवा ज़रा बड़ा होता है और कोयल छोटी होती है। कौवा अपनी चालाकी के लिए और कोयल अपनी मीठी आवाज़ के लिए बहुत मशहूर है। बच्चों, जब गर्मी के मौसम में आम के दरख्त पर बोर आते हैं, उस वक्त कोयल उस पे बैठकर अपनी कूकू सुनाती है। अल्लाह ताला ने परिंदों का जिस्म ऐसा बनाया कि वो आसानी से उड़ सकते हैं। इनमें बाज़ परिंदे ऐसे हैं जो छोटे छोटे कीड़े और मकोड़ों को खाकर हमारी फ़सलों की हिफाज़त करते हैं। ये जो छोटे छोटे कीड़े और मकोड़े होते हैं, जब खेतों में फ़सलें लहलहाती है, उस वक्त ये छोटे कीड़े उन फ़सलों को खा खा कर ख़राब करते हैं। ऐसे हाल में जो परिंदे होते हैं, उन कीड़ों को खाकर हमारी फ़सलों की हिफाज़त करते हैं और ख़राब होने से उन्हें बचाते हैं। और कुछ परिंदे तो अपने माहौल में मौजूद मुर्दार जानवरों का गोश्त खाकर हमारे माहौल को गंदा होने से बचाते हैं। इनमें गीद गीद एक परिंदा है। ये बहुत अहम परिंदा है। इसकी उम्र बहुत लंबी होती है, मगर इस परिंदे की तादाद अब घटती जा रही है।
परिंदे आम तौर पर घोंसलों में रहते हैं। ये अपना घोंसला बनाने में बहुत मेहनत करते हैं। बाज़ परिंदे तो ऐसे होते हैं जो अपना घोंसला बनाते हैं और उसे देखकर हमें बहुत ताज्जुब होता है। इनमें सबसे ज़्यादा कारीगरी से बनाया हुआ घोंसला बया का होता है। बया एक छोटा सा परिंदा है, मगर इसका घोंसला जो है तो बहुत ही खूबसूरत होता है। बच्चों, आपने देखा होगा कि एक दरख्त के ऊपर कई तरह के परिंदे रहते हैं और उनके घोंसलों की बनावट भी अलग अलग होती है। किसी का घोंसला टोकरी की तरह होता है तो किसी का बोतल की तरह होता है। ऐसे परिंदे भी हैं जो अपनी लंबी चोंच से दरख्त के तने में सुराख बनाकर अपना घर बना लेते हैं। प्यारे बच्चों, ज़रा सोचो कि इन खूबसूरत परिंदों के बगैर हमारी दुनिया कैसी लगती। नाचता मोर, कूकती कोयल, बोलते तोता और मैना, पानी में तैरती बतखें, हवा में उड़ते कबूतर और चहचहाती चिड़िया देखकर हम सबको बहुत मज़ा आता है। ये परिंदे हमारे माहौल को खुशगवार बनाते हैं, इसलिए हमारा ये फ़र्ज़ है कि हमने इनकी हिफाजत करना चाहिए।